अपनी किताब शोरली या जोकिंग मिस्टर फाइनमेन मैं भौतेक विज्ञानी और नोबेल पुरुसकार विजेता रिचर्ट फाइनमेन यह कहानी सुनाते हैं जब वे लगभग बारा वर्ष के थे उन्होंने रेडियो ठीक करने शुरू किये एक बार उन्हें एक ऐसा रेडियो ठीक करने को कहा गया जो आन होते ही कुछ मिंटों तग करकश शूर करता और उसके बाद ही उसमें मधूर संगीत बचता शुरू का करकश शूर रेडियो सुनने का सारा मज़ा किरकिरा कर देता फाइनमें ने समस्या के बारे में कुछ देर सोच यह निशकर्श निकाला कि रेडियो के अंदर के वाल्व गलत करम में गरम हो रहे हैं पहले एम्प्लिफायर का वाल्व गरम हो रहा है और तीव रिध्वनी उत्पन कर रहा है क्योंकि अभी ट्यूनर का वाल्व गरम नहीं हुआ इसलिए रेडियो कोई स्टेशन नहीं पकड़ रहा है फाइनमें ने दौनों वाल्व की अदला बदली कर दी कि पहले ट्यूनर का वाल्व गरम हो ताकि जब तक एम्प्लिफायर वाल्व गरम हो तब तक रेडियो किसी चैनल में ट्यून हो चुका हो अब जब रेडियो को अन करो तो पहले कुछ मिनिट वो शान्त रहता और फिर उसमें मधुर गाने बजने लगते रेडियो के अंदर के इन वाल्व की तरह हम मनुश्यों के अंदर भी तीन वाल्व होते हैं पाने की चाह का वाल्व हमें ज्यादा बैंक बैलन्स अगली बड़ी गाड़ी और अगला बड़ा घर जोडने के लिए उकसाता है सबसे पहले हमारे अंदर यह वाल्व जलता है और सामाजिक प्रतिष्ठा पाने के लिए हम धन और भिन वस्तुएं जुटाना चाहते हैं पैसा और चीजें जुटाने के लिए हमारे अंदर फिर काम करने की चाहा का वाल्ट जल उटता है और हम रोजगार या कोई व्यवसाय शुरू कर देते हैं हम अपने से कहते हैं कि पहले हम काम करेंगे जिसको करके हमें बहुत सारा धन और वस्तुएं प्राप्त होंगी और फिर जब यह सब एकत्रित हो जाएगा तब हम अपने जीवन की सार्थकता और आत्म जागरुकता मीनिंग, परपस और सेल्फ अवेरनेस पर गौर करेंगे हमें सोचना चाहिए कि हमारे अंदर के ये तीन वॉल्फ जिस करम से अज्वलित हो रहे है सबसे पहले पाने की चाह का वॉल्फ, फिर पाने की चाह को पूर्ण करने के लिए काम करने की चाह का वॉल्फ और अंत में अपने जीवन को सार्थक बनाने की चाह का वॉल्फ क्या यह क्रम हमारे जीवन को आनंदपूर्ण बना रहा है या क्या इससे हम चिंतित और तनाव ग्रस्थ हो रहे हैं इस क्रम का अनुसरण करने से हमारा जीवन करकश शोर करने वाले रेडियो सा तो नहीं बनता जा रहा है क्या हमें सबसे पहले अपने भीतर अपने जीवन को सार्थक और आनंदपूर्ण बनाने की चाह के वॉल्फ को उजोलित नहीं करना चाहिए ताकि हम ज्यादा आत्म जागरूक सेल्फ अवेर बन सकें ऐसा करने से क्या हम अपने पाने की चाहा और करने की चाहा के बहतर विकल्प नहीं चुनेंगे ऐसे विकल्प जो हमें कंपल्सिव बाद्धिना बनाए हम पैसा और चीजें जोड़ें पर इस तरह से की पर्यावरण को हानी न पहुँचे और अन्य मनुश्यों जीवों और हम सभी की आने वाली पीडियों के लिए भी पर्याप संसाधन बने रहें इस बात पर विचार कीजिएगा कि आप अपने जीवन के ये तीन वाल्व किस क्रम से प्रजुलित करना चाहते हैं